अगर आपके पास भी पुरानी साइट पड़ी है, कलर फैड हो गया है, कहीं से कट लग गया है, तो आप उसको बिल्कुल भी नहीं फैकिएगा, आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही खुबसूरत सा बैग, आप इस बैग को ट्रॉल में भी यूज कर सकते हो, आप इसके अंदर पांच अपनी कंबल जो है पतली वाली होती है, छोटी वो सिंगल बैड वाली, वो पांच कंबल आप इसके अंदर स्टोर करके भी रख सकते हो घर में भी, तो बहुत ही प्यारा और खुबसूरत सा बैग बनने वाला है, बनाने का तरीका बहुत ही सिंपल है, कोई भी इसक सेल करती हूँ, क्या होता है, जो कपड़े कलर फेट हो जाता है, या फिर कई से फट जाते हैं, जो किसी को डोनेट करने के लाइक नहीं होते है, उन कपड़ों का हम यूज करते हैं, और बनाते हैं हमारे लिए काम की चीजे, तो आज मैं पुरानी साइट लेकर के आई आज की वीडियो को शुरू करते हैं, तो देखिए मैंने एक साइट लेकर प्लेन साइट है, एकसल साइट की साइट है, और सबसे पहले हम इसके बटन बंद कर लेंगे, यहां से इस तरीके से, बीच में से एक एक बटन छोड़ते जाएंगे, और फिर एक एक बटन बंद क करते जाएंगे, और इसमें चुन्नट भी बहुत सारी आई हुई है, मतलब है, इसको प्रेज करने की जरूरत है, तो एक बार नीचे से इस तरीके से इसको कटिंग करेंगे, और उसके बाद साइट से कटिंग करेंगे, तो देखिए साइट से यह जो इसकी मोटी करनी है, ना इसमें करते हैं, और एगर त्रबुरत करेंसे से कुन्ट करते हैं, अब त्रब एक बार नें, कुन्स प्रेंसे, अर ऊंसरी करने हैं क्या है, मतलब हमको एक्डम सीधी सीधी कटिंग करनी है, और आब इसमें। बेटन तक की सिधाय से हम को इस त Plas करनी है और अब देखी इसको इस VollD ने सब स्किरने कर हो लेंगे तो पता रहेगा कि धर से हमारी कमी जादा तो नहीं कटी है और अगर है कमी जादा तो इस तरीके से हम इसको कटिंग कर के सीधा करने है गाईज इसको हमें प्रेस करने पड़ेगी क्योंकि इसके अंदर जो है चुन्नट आई हुई हैं बहुत सारी तो एक बार इसको हम प्रेस भी करेंगे कटिंग करने के बाद अब देखिए स्ल्यूज को लेंगे स्ल्यूज को इस तरीके से कटिंग करेंगे, सबसे पहले तो आगे वाली जो कफ होती है, उसको कटिंग करके हटा देंगे, मोटे वाले पार्ट को, दोनों स्ल्यूज को सेम तरीके से कटिंग करेंगे, और अब देखिए, जो सिलाई वाला पार्ट है, उधर से हमको इस तरीक बिल्कुल चाहिए यहाँ से पोकेट को हटाएंगे और यहाँ पर इस त्रीके से उपर की तरह करते विए यहाँ पर इसके से उपर कआते वह करूँ कर देंगे इस त्रीके से अब देखिए हमें एक rice bag की ज़रूरत है तो double fold में मैंने rice bag लिया है और इसके उपर देखिए एक part को रख लेंगे यापर इस तरीके से और जितना extra part होगा rice bag का उसको cut करके निकाल देंगे तो इस तरीके से दो पीस आ जाते हैं हमारे पास अब देखिए rice bag की उपर इस part को सीधी side उपर करते भी रखेंगे और यहाँ पर इस लए लगा के जो है इसको इसके साथ में अटेज कर लेंगे और दूसरे part को देखिए इस तरीके से double fold करेंगे और इसको यहाँ से हम cutting कर लेंगे cutting करके दो part बना लेंगे इसके और उसके बाद देखिए इस part के button जो है वो open कर लेंगे सीधी side उपर करते वे हम रखेंगे इसके उपर अब और इसको seal कर यहाँ पर attach कर लेंगे दूसरे part को इस तरीके से इसके उपर रखेंगे और इसको भी seal के इसके साथ में attach कर लेंगे तो देखिए attach हो गए है सारे part अब देखिए इस तरीके से रखेंगे इसको सीधा रखेंगे नीचे वाले part को और इसके उपर इसको उल्टा करके रखेंगे यहाँ पर और यहाँ पर हम slay लगा देंगे दूसरे पार्ट को यहां पर रखेंगे और यहां पर सलय लगा देंगे सिधी साइट दोनों पार्ट की अंदर है और अगर साइट में से कहीं से टेडा मेडा है तो इसको कट करके सिधा कर लेंगे अब तो देखिए ये पार्ट रेडी हो जाता है अब इस पार्ट को रख देंगे साइड में अब हमें स्ल्यूज लेनी है तो देखिए स्ल्यूज को भी मैंने प्रेश से सिधा कर लिया था अब देखिए एक राउंड में बर्तन लेगे और इस बर्तन की अंदर से चोड़ाई है दस इंच की इस तरीके से इसको रखेंगे और आधा इंच सिलाई के लिए छोड़ते वे मार्जन के लिए फिर हम कटिंग कर लेंगे इस कपड़े की स्ल्यूज की इस तरीके से ये देखिए दो पीस कट के हमारे पास आ जाते हैं तो इनको एक बार साइड में रखेंगे अब देखिए हमको स्ट्रीप त्यार करने के लिए इसमें से कपड़ा कट करके निकालना है तो इस कपड़े की चोड़ाई है तीन इंच की और इस तरीके से देखिए म तो देखिए मैंने attach कर ली है इस तरीके से आप इसको इस तरीके से fold करेंगे यहां से कन्नी इसकी आदा इंच अंदर की set दबाएंगे और फिर इसके उपर देखिए इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे किनोर की तो इस तरीके से जो हाई है हमारी तनी बनकर तयार हो जाती है फ्रेंट्स अगर आप कहीं पर भी कन्फ्यूज होते हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो तो मैं आपके सारे डाउट क्लियर कर दूँगी इस तरीके से देखिए एक साइड शिलाई लगने के बाद हमको दूसरी किनोर के उपर भी इसके उपर सेम तरीके से शिलाई लगा लेनी है और ये कपड़ा थोड़ा सा मोटा था तो मैंने इसके अंदर कुछ भी नहीं डाला है इसी तरीके से जो है दूसरी तनी भी हमको बैना लेनी है तो दो तनी बनकर हमारे पास त्यार हो जाती है चोड़ाई है सवा इंच की और इसकी लंबाई है यहां से 26 इंच की तो इस तरीके से दो तनी बनकर त्यार हो जाती है अब हमको तनी अटेच कैसे करनी है इस पार्ट को उठाएंगे यहां से और इधर की साइड हमको 6 इंच पे मार्क करना है तो यहाँ पर मार्किंग कर लेंगे 6 इंच की और 6 इंच की ही मार्किंग हमको इधर की सैड करनी है और उपर से बटन की पट्टी को छोड़ते वे 4 इंच पे मार्क कर लेंगे और इधर की सैड भी 4 इंच पे मार्क कर लेंगे तो देखे यहाँ पर हमको जो है यह तनी लगानी है इसमें तो तनी को देखे यहां से आफ हिंच अधर की side फोल्ड करेंगे और यहाँ पर रखेंगे और डबल सिलाई लगाएंगे इसके उपर तो सिलाई लगा के भी मैं आपको दिखाऊंगी किस तरीके से लगानी है आपको तो देखे इसको इधर से इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे एक सैड की तनी इस तरीके से हमारी लग जाएगी अब दूसरी सैड भी हमको सेम तरीके से मार्किंग करनी और सेम तरीके से तनी लगानी है वही 6 इंच पे मार्किंग करनी है यहाँ पर भी तो इस तरीके से मार्किंग कर लेंगे इधर से हमको 4 इंच पे मार्किंग करनी है उपर हुकाई की पट्टी हमको छोड़ते वे फिर यह मार्किंग करनी है इस चीज का दियान रखना है तो इ देखे यहां पर रखी है मैंने पट्टी और अब देखे यहां पर चार-पांच बार मशीन को अच्छे से बैक करते वे इसको पक्का करेंगे और फिर मशीन को आगे की तरफ ले करके जाएंगे और यहां से देखे इसको इस तरीके से गुमाएंगे थोड़ा सा और हाफ से डबल स्लाई करते वे इसको यहां से ऐसे फोल्ड करेंगे और यहां पर रखेंगे और फिर से डबल स्लाई लगाते वे इसको पक्का करते वे हम यहां पर सील लेंगे तो इस तरीके से जो है हमको दूसरी तनी भी लगा लेनी है बिल्कुल मैंने स्लो करके वीडियो को आरा और श्लाइज से अटेच किया हमें इसको यह देखी इस तरीके से अब देखे यहाँ पर रखेंगे हमकी नौर के उपर और जो उसकी बटन की पट्टी है उसको छोड़ते वे जो है हमको इस तरीके से इसको सील लेना है और आधा इंच स्लाइज में दबाना है और राउंड क से लग रहा है और नहीं हमको इसमें लाइनिंग की जरूरत है नहीं कोई फोम सीट की जरूरत है नहीं कोई हमने अलग से कोई नया कपड़ा लिया है इसमें पुरानी सेट का यूज किया है सेम तरीके से दूसरा सरकल भी हम जो है अटेच कर लेंगे दूसरी साइड यहाँ पर देखे मेंने attach कर लिया आप इसको सीदा करेंगे सीदा करते टाइम जो है हमको कन्नी को अच्छे से बाहर निकालना है बिल्कुल finishing से कन्नी को बाहर निकाल लेंगे दबाते वह बिल्कुल ही अख़े अरूटे रूंगली की साहेता से और फिर देखे अब इसके अंदर इस कमबल ही डाली है और देखिए आप देख सकते हो अभी भी कमफर्टेवल है बिल्कुल ही कमफर्टेवल बटन बंद हो रहे हैं अभी इसके और गाइज इसको आप ट्रेवल में यूज कर सकते हो क्या होता है जब हम लंबा ट्रेवल करते हैं तो हम उसमें अपनी ओडने की आप साथ आपके घंबल और चोटे वि स्थर हम साथ में लेके निकलते हैं तो इस तरीके के बैक में आप अपने बिस्थर डाल सकते हो अपने बेभी के कपड़े ऑपस में डाल सकते हो अ पहीं पर कोई भी जह सेप बिगडने वाला नहीं है तो आप पनी पुरानी सर्टका इस तरीके से यूज कर सकते हो कमेंट करके मुझे जरूर बताना कि यह आइडिया आपको कैसा लगा है मैं उमीद करती हूँ आपको जरूर यह आइडिया पसंद आया होगा तो आप भी अपनी सर्ट का इस तरीके से ट्रेवल बैक बना कर मेरे साथ कमेंट में सेर करें कि आपका वैक कैसा बना है तो आज के लिए बस इतना ही मिलतें नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए खुश रहिए मस्त रहिए बाई